हालो गाइस स्वागत है मेरे चैनल पर मैं हूँ आपका ट्यूटर बिजेश और अब हम करने जा रहे हैं वीडियो नंबर फो जिसमें 17 एक्सराइस का 8 9 10 11 चार सम करेंगे 8 9 10 11 करेंगे बने रहे मेरे साथ और चली देखते हैं किस तरह से सॉल्फ करना है यह चार सम शुरूआत करेंगे शुरूआत करेंगे आठवे से इंदी गिवन फिगर ओ इसी सेंटर अफ दिस सर्कल ए ओ बीजिकल वन फॉर्टी डिगरी ए ओ एसी सारा का सारा दिया हुआ अब क्या करोगे आपको निकालना है कौनसा आपको निकालना है ACB तो लाफ टू फाइंड ACB मतलब ACB OBC OBC यह भी निकालना है आपको OAB निकालना है आपको OAB आच्छा बीच में क्लाइन बनाने पड़े कि ऐसी ठीक हैं CBA CBA basically यह वाला एंगल भी निकालना है CBA यह वाला मतलब बेसिकली दोनों एंगल आपको निकालना है चलो ठीक है करते हैं मैं बताता हैं आपको क्या करना है शुरुवात करेंगे हम लोग सबस्सक्ति करेंगे सबस्टी नथे। मुझे णिक भी साम करते हैं क्या करते मौंब क्या वेच जब मुझे यह पोढ़ा लिकेंगे तो इस अ अपका शुरुशा a d and b d where d is any point on circumference d is any point on circumference on circumference correct पराबर है now solution में क्या लिखेंगे since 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 हमें पता है कि angle a o b is twice the angle a d b देखो theorem number theorem number five कहता है यह क्या कहता है theorem number five theorem number five कहता है कि आपको देखो मैं description में अपने video को description में सारे कर दूंगा तो from where you can just verify and you can understand कौसी थेर्म के मैंने बात की थेर्म number five कहता है कि अगर आप center से एक angle subtend करते हो तो वो double होगा angle subtended by same arc on circumference मतलब अगर मैं b c a को एक arc समझू b c a को एक arc सम्झू ठीक है तो जो एंगल सब्टेंडर एं वी सी एक आर कैसे जो एंगल सब्टेंडर है और यह जो एंगल सब्टेंडर देविच सेंटर सीवाला इसका डबल होता है यह वाला अगर 2x तो यह एक्स होता है सम्झा क्यों कि दे आर सब्टेंडिक दी कॉमन आर्क अंडरस्टूड नाव वाट वी नीट दू यह वी नीट तो यह वी नीट तो यह जो एंगल अगल एडी बी इस एक्वल तो सब्सक्राइब करेक्ट अच्छा आपको एक और काम करना थे यहां पर एक लाइन जॉइन करने थे करेंगे अब लोग सो यहां पर कंस्ट्रक्शन में लिखना था अच्छोडिक कोई बात में ना आपको एडी बी जो 70 मिला अब क्या करोगे सिंस सिंस क 250 A C B D is a cyclic quadrilateral is a cyclic quadrilateral it is a cyclic quadrilateral why because AC B and D which are a vertices of quadrilateral they lie on circumference okay so therefore what can i say i can say that angle major angle adb plus major angle acb is equal to 180 degree whatever 180 degree so therefore major angle adb 70 plus major angle acb is equal to 180 degree so ultimately major angle acb is equal to 110 degree so this angle you got as 110 degree understanding this now we'll move on abhi ham loko obc nikalala hai o b c obc nikalala chalo tighe kaisi nikalala hovc obc ki baat karay ham loob so how do we find obc oh a pen who oh b c ki baat karay chalo thik hai nikalte aya usko abhi zekho hitha ki yaha peh since yaha peh I'm looking since since that is a quadrilateral korn oacb is a quadrilateral quadrilateral अगर वो हो इसका मतलब क्या therefore angle a o b plus measure angle o b c plus measure angle c a o plus measure angle c a o plus measure angle a o b हो गया दे पहल बी हो गया फिर ओवी सी को गया फिर सी बी ए ओग यह वा-सी बी कि नहीं सी ए ओओ बी ओबी सी बी सी फिसी ए ए और इस बी सी ए अट ए डान दें जी ए और विच्टि से जी खेल डिक्रेन ये आंगल सम् property of a cordy lateral है so therefore A, O, B पता है हमें 140 O, B, C, पता है हमें क्या O, B, C, नहीं पता है वही तो निकालना है O, B, C C, A, O हमें पता है 50 B, C, A हमें पता है 110 which is equal to 360 ठीक है so therefore therefore a measure angle O, B, C plus left में सारे एंगल का सम कर दो 140 में से अगर मैं 50 आड करूंगा 140 में तो 190 होगा 190 में 110 करूंगा तो 300 होगा so 300 equal to 360 so therefore measure angle O, B, C is equal to 60 degree so O, B, C आपका 60 degree हो गया कितना हो गया 60 degree ठीक है so O, B, C आपका 60 degree ये वाला आपका 110 degree आगे बढ़ते हैं now we move on to we move on to this part which part ये वाला इसका और इसका ने कर दादा हम लोग क्या करेंगे let यह पहर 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 जोईन करेंगे join A, B फिर करेंगे let major angle O, B, A is equal to X degree but O, B and O, A are same radii are radii of same circle radii of same circle what does it mean it means that triangle O, A, B is an isoscelest triangle isoscelest triangle what does that mean that means that agar आप देखो बेस आगल है therefore angle A, O, B major angle A, O, B plus angle O, B, A plus angle A, O, B O, B, A plus angle O, B, A so hojaega B, A, O he hojaega 180 degree angle sum property of a triangle यहा पहर लिखना है angle sum property of a triangle please do write पूरा लिखना guys पूरा लिखना ठीक है therefore A, O, B is 140 degree plus O, B, A is X plus X which is B, A, O and this is 180 degree therefore 2X is equal to 40 degree and your X is equal to 20 degree so what does that mean that means that angle O, A, B is equal to 20 degree and angle O, B, A is equal to yeah C, B, A C, B O, A, B and O, B, A is equal to 20 degree so you got this angle also now we need C, B, A C, B, A how do we find measure angle C, B, A कैसे निकालेंगे C, B, A now C, B, A निकालना है हमें तो एक काम कर सकते हैं हम लोग हम लोग क्या कर सकते हैं देखो अगर angle C, A, O अगर 50 degree है so angle C, A, B will be how much 50 minus 20 which is equal to 30 degree बराबर so ये वाला angle आपका 30 degree है अभी angle सम्प्रॉपर्टी लगाओ किसमें so देखो measure angle measure angle C, A, B plus measure angle C, A, B measure angle ABC plus measure angle BCA is equal to 180 degree so what does that mean that means that measure angle C, A, B is 30 degree plus measure angle ABC, ABC we don't know ABC हमें नहीं पता plus measure angle BCA which is 110 and this is 180 degree so ultimately if you find try to find the angle measure angle ABC ABC which we want it is 180 minus 140 which is equal to 40 degree so ultimately this is your 40 degree 20 degree हो गया O, B, C आपका आगया O, B, C आपका कितना है O, B, C O, B, C कितना हो गया O, B, C 60 हो गया and ultimately उपर वालाबर 110 है तेके correct है answer आया है कि आपका 110, 60, 20, 40 so this is the 8th sum which we tried doing guys आए समझ में आपको easy है कुछ जादा difficult नहीं आगे बढ़ते है 9th वाला इसमें देखो CDB निकालना है आपका CDB so CDB so ये निकालना है ABC ABC निकालना है ये निकालना है आपको ACB निकालना है ACB so ये पूरा निकालना है ABC ABC बाद में ACB निकालना है तो कैसे करोंगे अब यहां पर थियरम लगने वाले हैं कैसे थियरम लगने वाले दिखो अब मुझे बात बताओ अगर यह 49 है किसे के हृदखो यह भी दिखो सब्सक्राइब मिशलिता के सब्सक्राइब दोनों जब्सक्राइब सब्सक्राइब 0607 कि जो कि सब्सक्राइब काउन कान बढ़न में रृगना कर दो इसका ना अभी यह 49 हो गया इसका ना अभी यह 49 हो गया असी यह 43 है सो यह भी 43 होगा अगें त्यारम नंबर 6 वही बात हो जाती है common RK AC अच्छा ACB की बात होती है अभी ACB कैसे निकालो एंगल सम प्रॉपर्टी किस में इस में ठीक है नव लेक एग पात बताओ फॉर्स फर्स्ट वाले का करेंगे अमने सबसे पहले मेजर एंगल मेजर ऑंगल CAB प्लस मेजर ऑंगल CAB plus मेज्ड अइन न्यसी ड़ी ब इस उक्वल अच्छे प्लस्क्राम है आज यह ए टरिकोल यह थेम अबर 6 थेरम नमबर 6, क्या है थेरम नमबर 6, वो बड़ा है, थेरम नमबर 6, अंगल in the same segment of a circle are equal, that is theorem number 6 from a textbook, अगर नहीं आपके पास textbook तो मैं आपके description section में, इस वीडियो के description section में लिख दे रहा हूँ, so basically आपका मेशर अंगल, मेशर अंगल C, D, B, that is equal to 49 degree, so ये हो गया, second one, अच्छा, मेशर अंगल, मेशर अंगल A, D, C, is equal to मेशर अंगल, मेशर अंगल A, B, C, why, again theorem number 6, what does theorem number 6 say, it says that, अंगल in the same segment of a circle are equal, मेशर अंगल, मेशर अंगल, मेशर अंगल, मेशर अंगल A, B, C, is equal to 43 degree, now, what we will do, we will now apply angle sum property in triangle, in triangle A, B, C, in triangle ABC, I am looking at clicking, angle ABC, plus angle B, A, C, plus angle ACB, is equal to 180 degree, so therefore, not the same, angle sum property, angle sum property, of a triangle, so this is what we have, now, ABC, what is it, ABC, it is 43, plus B, A, C, which is equal to 49, plus ACB, angle ACB, which is equal to 180 degree, so therefore, 9, 10, 11, 12, and this is charge, now, 92 plus measure angle ACB, is equal to 180 degree, आरे समझ मेश मेश अपका ACB कितना आने वाला है, ACB अपका अगा, therefore measure angle, ACB is equal to 180 minus 92, and that is equal to 88 degree, so you got all the three values, all the three angles, ठीक है, आरे समझ में, आगे बढ़ते हैं, चलो, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, दस्वा करते हैं, दस्वा तेंथ वाला, in this given figure, given below, ढेको साइकलिक को डिल एले आपका ABCD, in which BAD 75, सारा का सारा angle आपको दिया हुआ, what they are telling, they are telling that, कि यहाँ पर ABCD आपको दिया हुआ, what they are telling, we need to find BDC, कहा गया, B, D, C, अच्याँ, यह वाला angle निकलना आपको, okay that is fine, BCD, B, C, D, यह वाला आंगलना आपको, तापको जॉइन भी करना पड़े है कि चलो जॉइन कर लेते हैं कि कोई बात कि ये निकालना है चलो देखते हैं कि सहरों से करना है सबसे पहले हम अ-अ-पर हम लोग स्टार्ट करेंगे सो एक बात बता मुझे इन ट्राइंगल एबी सी एबीडी सोरी एबीडी में हम लोग लगाएंगे एंगल सम् प्रॉपर्टी एंगल सम् प्रॉपर्टी देखो जैसे यहां पर सपोर्ज अगर इसको एक्स लूग क्या नहीं लेता हूं ओके एक एन्वी चानल एन्वी बात ही हम लोग क्या करेंगे मेश अंगल A D B फ्लस मेशर अंगल A B D फ्लस मेशर अंगल D A B is equal to 180 degree ठीक्या अंगल सम् प्रॉपर्टी आफ त्रांगल अंगल सम् प्रॉपर्टी आफ त्रांगल पूरा लिखना रिंगल पूरा लिखना दर्फोर मेशन अंगल A D B is 77 बस मेशन अंगल A B B is 58 बस मेशन अंगल D A B is 75 पूरा हो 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 A D B is not 77 let us take X suppose यह पर X let this and this is 75 which is D A B so D A B 75 which is equal to 180 degree so अम लोग यह पर assume करेंगे let measure angle B D A is equal to X so therefore X plus अभी यह हो जाएगा 8513 यह हो जाएगा 8513 133 this is equal to 180 degree so therefore X is equal to 180 minus 133 which is equal to 133 or 47 so X is 47 so this is 47 whatever अगर अगर है 47 है मुझे एक बात बताओ measure angle A D B is actually equal to measure angle ACB 5 theorem number इसको लेकिए theorem number 6 theorem number 6 क्या theorem number 6 angle in the same segment of a circle are equal correct so therefore measure angle ACB is equal to 47 degree correct 47 degree now अपने को निकालना है B D C तो हम लोग लिखेंगे since measure angle B D C is equal to measure angle AD C minus measure angle AD B आपको यह वाला निकालना ना तो 77 मेंसे 47 minus कर दो this is equal to 77 minus 47 which is equal to how much this is equal to 30 degree so आपको यह कितना आगया 30 degree यह कितना आगया आपको 47 degree आप क्या करो कि आपको पूरा निकालना यह वाला B C D यह तो simple है कैसे देखो simple है since angle DAB plus angle BCD is equal to 180 degree cyclic quadrilateral है बराबर concyclic points so therefore DAB is 75 plus BCD major angle BCD is equal to 180 so therefore measure angle BCD is equal to 105 degree so यह हो गया 105 105 degree हो गया उसके बाद कौन सा BC your BCD 105 हो गया बराबर और यह वाला BCA आपका हो गया है 47 47 और यह हो गया BDC हो गया है आपका कितना हो गया BDC it is 30 degree बराबर to 30 105 and 47 so that's correct ठीक है समझ में आरा आप लोगको इस ही है बहुत जादर डिफिकल नहीं लेकिन प्रीस दू keep your focus here क्योंकि mistake होने के chances बहुत जाद है बहुत जाद है बहुत जाद है बहुत साथ now in the following figure O is the center of circle ABC is an equilateral triangle so can you tell me what is this angle is it 60 correct equivalent this is 60 okay that is equilateral and यह पूरा पूरा 60 tell me if this is 60 this will also be 60 theorem number six याद रखो अच्छा आपको AEB निकालना है और ADB so ADB निकल का मुझे एक बात बताओ यह वाला 60 है तो यह 120 नहीं होगा cyclic सम्झो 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 बात चलो start करते है solution sub sub-sub-sublyam looking since since triangle ACB is an equilateral triangle is an equilateral triangle so what does that mean that means that okay therefore measure angle ACB is equal to measure angle BAC is equal to measure angle ACB is equal to one sorry equal to equal to 60 degree okay also measure angle ACB is equal to measure angle ADB and this is theorem number six what do you mean by theorem number six theorem number six both are angle in the same segment of a circle so this will be your 60 now since quadrilateral ADB is a cyclic quadrilateral cyclic quadrilateral therefore measure angle ADB plus measure angle AEB is equal to 180 degree so therefore you like a 60 plus measure angle AEB is equal to 180 degree so therefore measure angle AEB is equal to 120 degree a gaya easy hai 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 120 ho gaya and ADB hai hai 60 correct so this is your final answer so guys here we have done that so so this is this is it for this particular video thanks a lot for watching do take care of yourself lekin haa channel subscribe and please do like this video before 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 getting before quitting this particular video yeah please like video thank you for watching do take care of yourself let's meet in the next video till then take care and bye-bye take care bye-bye